तो हम एडिट करेंगे इस फ़ोटो को। तो इस फ़ोटो को शेयर कर लेते हैं PicsArt एप्लीकेशन। PicsArt एप्लीकेशन में आने के बाद टूल वाले ऑप्शन पर आएँगे और एडजस्ट पर यहाँ पर आकर यहाँ से इसको हल्का सा माइनस कर लेते हैं। माइनस करने पर इरेजर वाले ऑप्शन पर आकर यहाँ से फेस पर से इरेज कर लेते हैं। फेस पर से इरेज कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ से फिर से डन करके फिर से यहाँ से आएँगे टूल्स वाले ऑप्शन पर और यहाँ से क्रेप्स वाले ऑप्शन पर आकर थोड़ा सा इसको माइनस कर लेते हैं। उसके बाद फिर से इसको इरेज कर लेते हैं फेस पर से। इरेज करने के बाद इसको डन कर लेते हैं। डन करने के बाद इसको शेयर कर लेते हैं अपने स्नैपसीड ऐप में। तो स्नैपसीड में आने के बाद टूल्स वाले ऑप्शन पर आकर यहाँ पर ट्विन इन इमेज पर आएँगे और थोड़ा सा यहाँ इसका ब्राइटनेस को बढ़ा लेते हैं और कॉन्ट्रैक्ट को थोड़ा सा कम कर लेते हैं और सेचुरेशन को भी यहाँ से बढ़ा लेते हैं और एम्बाउज को यहाँ से बढ़ा लेते हैं। बढ़ाने के बाद यहाँ से हम आ जाते हैं अपने सिलेक्टिव पर और यहाँ से थोड़ा सा हाईलाइट है मेरा फेस पर, तो यहाँ से हाईलाइट को कम कर लेते हैं। कम करने के बाद इसको हम सेव कर लेते हैं। सेव कर लेते हैं इस फोटो को। सेव कर लिए, उसके बाद फिर से इसको शेयर कर लेंगे Lightroom एप्लीकेशन में। Lightroom एप्लीकेशन में आने के बाद यहाँ से हमारा बैकग्राउंड है जिसको ब्लैक करेंगे तो कलर पर आएंगे, सीधे मिक्स टूल पर आएंगे। उसके बाद यहाँ से और ग्रीन वाले कलर पर आकर इसका जो ह्यू है बढ़ा लेंगे, सेचुरेशन को यहाँ से कम कर लेंगे, ल्यूमिनेंस को बढ़ा लेंगे और यहाँ से येलो वाले कलर पर आने के बाद इसका भी ह्यू को बढ़ा लेंगे, सेचुरेशन को कम कर लेंगे, ल्यूमिनेंस को बढ़ा लेंगे। उसके बाद यहाँ से आएंगे ऑरेंज वाले कलर पर, तो इसका यहाँ से सेचुरेशन को कम करके ल्यूमिनेंस को बढ़ा लेंगे। अब आ जाते हैं रेड वाले ऑप्शन पर, तो रेड वाले में यहाँ से इसको छोड़ देते हैं, सेचुरेशन को, ल्यूमिनेंस को ओनली यहाँ से बढ़ा लेते हैं। उसके बाद से आ जाते हैं डिटेल वाले ऑप्शन पर। डिटेल यहाँ शार्पनेस को बढ़ाकर डिटेल को फुल कर लेंगे, नॉइज़ रिएक्शन को बढ़ाकर यहाँ से डिटेल को फुल कर लेंगे। उसके बाद कलर नॉइज़ को बढ़ाएंगे, डिटेल को फुल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आ जाते हैं लाइट वाले ऑप्शन पर, इफेक्ट वाले ऑप्शन पर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ से बिजनेस को इसको कम कर लेंगे। उसके बाद आ जाएंगे यहाँ से लाइट वाले ऑप्शन पर, जिसका एक्सपोजर बढ़ाकर शैडो को बढ़ा लेते हैं, यहाँ से कम बढ़ा लेते हैं और वाइट को यहाँ से कम कर लेते हैं।
वाइट को कम कर लेते हैं। उसके बाद चलते हैं ऑटोडेस्क एप्लीकेशन में, जिससे हम अपना face smooth कर सकते हैं। तो शेयर कर लेते हैं ऑटोडेस्क एप्लीकेशन में। ऑटोडेस्क एप्लीकेशन मैंने ब्रश वाले आइकन पाएंगे, इस ब्रश चुन लेकर साइज दे सकते हैं। मेरा फॉलो है दो स्ट्रॉन्ग है एट है इसको, और यहाँ से इस साइज को अपने फ़ोटो के हिसाब से स्मूथ करते हैं। तो चलिए इसको यहाँ रख देते हैं और यहाँ से अपने फ़ोटो को स्मूथ कर लेते हैं। तो अपने फ़ोटो को यहाँ से स्मूथ कर लेते हैं। तो मेरा यहाँ जो फ़ोटो है यहाँ पर जो थोड़ा ब्लैक टाइप का आ गया है, तो इसको यहाँ से वाइट वाले साइड से ले जाएंगे तो वहाँ पर ही मेरा वाइट कलर का हो जाएगा। तो चलिए हम स्मूथ कर लेते हैं। तो हमारा फ़ोटो यहाँ से एडिट हो गया है, तो इसे सेव कर लेते हैं। देख सकते हैं कितना स्मार्ट लग रहा है, तो इसे सेव कर लेते हैं।